एआईएमआईएम के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी मंगलवार को बाबतपुर एयरपोर्ट पहुँचे हैं। यहाँ सभा सपा नेता पूर्व मंत्री ओम प्रकाश राजभर द्वारा उनका स्वागत किया गया। आपको बता दें कि यहाँ से दोनों नेता भागीदारी संकल्प मोर्चा को मजबूत करने और पूर्वांचल में सियासी जमीन तलाशने जौनपुर और आजमगढ़ के लिए निकल गए। जौनपुर में गुरैनी मदरसे में धर्मगुरुओं से मुलाकात के बाद कार्यकर्ताओं से संवाद भी करेंगे। आजमगढ़ के बाद समय मिलने पर दोनों नेता मऊ जिले के लिए भी निकल सकते हैं। पूर्व कैबिनेट मिनिस्टर ओम प्रकाश राजभर की बड़ी मां का त्रयोदशी का कार्यक्रम भी आज शाम को है। असदुद्दीन ओवैसी उनके पैतृक आवास सिंधौरा भी जा सकते हैं। जौनपुर में ओवैसी दोपहर की नमाज भी अदा करेंगे। दोपहर के बाद आजमगढ़, फूलपुर और सराय मीर कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगे। बताते चले कि सांसद असदुद्दीन ओवैसी मंगलवार को पूर्वांचल के दौरे पर हैं। वाराणसी आगमन के बाद वे अखिलेश के गढ़ से चुनावी बिगुल फूकेंगे। वाराणसी के अलावा जौनपुर, आजमगढ़ और मऊ में वे कार्यकर्ताओं के साथ मुलाकात करेंगे। बिहार के बाद अब यूपी की सियासत में सांसद असदुद्दीन ओवैसी की एंट्री हो गई है। यूपी विधानसभा चुनाव से पहले चुनावी रणनीति पर चर्चा के लिए ओवैसी पहली बार 12 जनवरी को वाराणसी जा चुके हैं। वाराणसी में उनके आगमन पर स्वागत के लिए भागीदारी संकल्प मोर्चा ने जोरदार तैयारी की है। जानकारी के मुताबिक ओवैसी सुबह करीब साढ़े आठ बजे वाराणसी के लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुँचे। उसके बाद वह सड़क मार्ग से सुबह सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष व पूर्व मंत्री ओम प्रकाश राजभर के साथ पूर्वांचल के चार जिलों का दौरा करेंगे। वाराणसी के साथ ही जौनपुर, आजमगढ़ और मऊ जिले में वे कार्यकर्ताओं से संवाद करेंगे। यूपी की सियासत में भागीदारी संकल्प मोर्चा के जरिए ओवैसी की एंट्री से बीजेपी के साथ ही एसपी और बीएसपी के वोट बैंक में भी सेंध लगेगी। ओम प्रकाश राजभर, बाबू सिंह कुशवाहा, कृष्णा पटेल जैसे नेता बीजेपी के वोट काटेंगे तो दूसरी तरफ ओवैसी एसपी के वोट बैंक में सेंध लगा सकते हैं। सुबह सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष व पूर्व मंत्री ओम प्रकाश राजभर ने पहले ही प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष शिवपाल यादव को इस भागीदारी संकल्प मोर्चा में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया है। यहाँ ये भी बता दें कि वाराणसी में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ओम प्रकाश राजभर ने कहा था कि उनके द्वार सभी के लिए खुले हैं। यूपी में वह इस मोर्चे को मजबूत बनाने के लिए दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से भी मुलाकात कर चुके हैं और शिवपाल यादव से भी लगातार उनकी बातचीत जारी है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.